नमस्कार प्यारे दोस्तों सभी का विराट रेडियो के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत और आज आप सब लोगों के साथ मैं एक मोटिवेशनल वारतालाब शेयर करूँगी ये वारतालाब नदी और कुएं के बीच में है और उमीद करूँगी कि आप सब लोगों को ये वारतालाब जरूर कुछ सीखने को प्रेरित करेगी तो आईए शुरू करती हूँ एक दिन नदी ने कुएं से कहा अरे तुझ में और मुझ में तो बहुत फर्क है कुएं ने नदी की बात को सुना और कुएं मुस्कुराया और बोला हाँ फर्क तो है नदी ने फिर से कहा बुद्धी मान लोग कहते हैं कि जीवन का असली आनंद चलते रहने में है और मेरा पानी कितनी तेजी से बहता है और कितना साफ रहता है कुएं नदी की बात सुनकर मुस्कुराया और कहने लगा हाँ भाई तुम ठीक ही कहते हो तभी एक बार फिर से नदी बोली तुम एक ही जगा के उपर खड़े रहते हो ये सोचकर तुम्हें शर्मिंदगी तो जरूर महसूस होती होगी तभी कुएं ने उत्तर दिया मैं शर्मिंदा नहीं हूँ उसने कहा चंचलता और ठहराओ में बहुत फर्क है तुम में गहराई की कमी है इसी लिए तुम में ठहराओ नहीं तुम्हें साफ और निर्मल रहने के लिए हमेशा चलना पड़ता है पर मेरे पास गहराई है ठहराओ है तुम्हें खुद चल कर प्यासे के पास जाना पड़ता है पर मेरे पास प्यासे खुद चल कर आते हैं तुम चलती जरूर हो पर तुम्हारी यात्रा उपर से नीचे की और है जिस जगह से तुम्हारी यात्रा की शुरुवात होती है उन जर्णों में तुम्हारा पानी मीठा और शुद होता है पर जैसे जैसे तुम नीचे की और चलती जाती हो, तुम्हारा पानी खारा और गंदा हो जाता है पर मेरी यात्रा नीचे से उपर की और है, जिससे मेरा पानी हमेशा मिठा रहता है जी हाँ दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है कि जीवन का अनन्द चलने में है, पर जीवन में तुम्हारा चलना, तुम्हारे चलने की दिशा नीचे से उपर की और होनी चाहिए, उपर से नीचे की और नहीं अगर आप जीवन में उपर से नीचे की और चलते हैं, तो आपके जीवन की मिठास खतम हो जाएगी और वो खारे पन में बदल जाएगी अगर आप नीचे से उपर की तरफ को चलते हैं, तो आपके जीवन की मिठास बढ़ती चली जाएगी और एक समय ऐसा आएगा जीवन में ठहराओ पैदा हो जाएगा और फिर आपको जीवन में अनंद लेने के लिए कहीं भी जाने की जरूरत नहीं होगी बलकि भटके हुए और प्यासे आपके पास खुद चल कर आएंगे और आपकी गहराई आपके ठहराओ का आनंद लेने के लिए ध्यान रहे अगर आप यात्रा में हैं तो जरूर आपकी यात्रा नीचे से उपर की और होनी चाहिए ना कि उपर से नीचे की और ये विचार है सरबजित सींग का अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे जरूर लाइक करें और शेयर करें